कर्म केशव के अधीन है। इसलिए भगवान के राम नाम का स्मरण करने वाले के विपरीत कर्मों का नाश हो जाता है, इसमें किसी भी प्रकार का संदेह नहीं है। कहेंगे हमारी जन्म कुंडली ऐसी है है त्यों है, हमारे भाग्य में तो है ही नहीं भजन, हम तो संसार में फंसना हमारे लिखा है, ऐसा भी उस लोग कहते हैं, बहाने वो खूब बनाते हैं। लेकिन सच्ची बात यह है, आप ईमानदारी से भजन करो, सब बदल जाएगा। हमने अच्छे प्रामाणिक अनुभवी महापुरुषों से सुना है कि जिस श्रद्धा और प्रेम से नाम जप करना चाहिए, उस श्रद्धा से एक करोड़ श्री राम नाम का जप कर ले, भगवान नाम का, हरि नाम का जप कर ले, तो उसकी जन्म कुंडली की लग्न शुद्ध हो जाती है, विपरीत लग्न भी अनुकूल हो जाती है। तन तन भाव तनु भाव की सिद्धि हो जाती है। दो करोड़ संख्या पूरी कर ले तो धन भाव की शुद्धि हो जाती है। तीन करोड़ कर ले, करे निष्ठा और पूरी सावधानी से अपराध से बचते हुए। हाँ भाई, जब पूरा फल लेना है तो उसका पूरी सावधानी चाहिए। आदर पूर्वक नाम जप करें। आहा, तीन करोड़, तीन करोड़ संख्या होने पर तीसरे भाव की, चौथे करोड़ होने पर तन धन सुहृद सुख, और पांचवा स्थान संतान का विद्या का होता है। ज्ञान का भी विचार वहां से किया जाता है, कई कई बार मोक्ष का विचार भी वहां से किया जाता है। पांच करोड़ गुरु मंत्र की अथवा नाम महाराज की संख्या पूर्ण होने से पांचवें कुंडली के स्थान की शुद्धि हो जाती है। छठा स्थान अरि का होता है, शत्रु का होता है। ठीक से प्रेम से नाम जप कर ले, छह करोड़ की संख्या पूरी हो जाए तो जो अपने नित्य शत्रु षड विकार हैं उनका नाश हो जाता है। लौकिक अलौकिक सब शत्रु समाप्त हो जाते हैं। सातवां स्थान कुंडली में पत्नी का होता है, जाया का स्थान, और भी कुछ चीजों का विचार वहां से किया जाता है। वो सातवें स्थान की भी शुद्धि हो जाती, सात करोड़ नाम जब पूर्ण होने पर। आठवां स्थान मृत्यु का होता है, आठ करोड़ मंत्र मंत्र का जब पूर्ण हो जाए तो महाराज अपमृत्यु टल जाती है, दीर्घायु हो जाती है। तमाम लोगों को देख लो जो भजन में लग गए, कुंडली के अनुसार उन सब खत्म हो जाना चाहिए था उनको। बोले दादाजी इतने, पिताजी इतने में चले गए, दादाजी इतने में चले गए, आप इतने क्यों जी रहे हो? ये राम नाम की महिमा है।
आठ करोड़ होने पर अष्टम की मृत्यु के स्थान की शुद्धि हो जाती है। नौवा स्थान धर्म का है, भाग्य का है, धर्म और भाग्य की शुद्धि हो जाती है नौ करोड़ जब पूर्ण होने पर। दसवां स्थान कर्म का है, कर्म की शुद्धि हो जाती है दस करोड़ मंत्र जब पूर्ण होने पर। एकादश स्थान लाभ का है, आय का है, लाभ की शुद्धि हो जाती है। और बारहवा स्थान मोक्ष का है, बारह करोड़ मंत्राज का जप करते हुए मरण सुधर जाता है, बारहवा स्थान मृत्यु का है। और बोले, इससे आगे बोलो, केवल और केवल बारह करोड़ जप में आपकी पूरी कुंडली बदल गई। लो साहब, पूरा जन्मांग बदल गया। अब होता क्या है कि भजन तो करते हैं, संसार की कामनाएँ छोड़ते नहीं है। ये हो जाए, वो हो जाए, वो हो जाए, उसी में सब भटकता रहता भजन। जिस प्रेम से, जिस श्रद्धा से, जिस ईमानदारी से करना चाहिए, उस ईमानदारी से हमसे नहीं होता है। एक अरब जब जिसका हो गया, ऐसे महापुरुष का दर्शन करने वाला निष्पाप हो जाता है, मुक्त हो जाता है। ठीक से तेरह करोड़ मंत्राज का श्री राम जय राम जय जय राम का जप तेरह करोड़ कर ले, उसे इसी शरीर से, इसी जीवन में, इन्हीं नेत्रों से भगवान का प्रत्यक्षानुभव होगा। पूज्य श्री प्रेम भिक्षु जी महाराज ने किया और प्रणव आकार ज्योति के मध्य द्विभुज श्री रघुनाथ जी का प्रत्यक्ष दर्शन प्राप्त किया।
तो आइए और मेरे साथ प्रेम से कहिए।
राधे राधे।